इस्राइल ने 57 इस्लामिक देशों को दीचेतामनी कि अगर आतंकवाद हमास या हिजबुल्ला का किया समर्थन तो अंजाम होगा बुरा इस्राइल की द्वारा की गई आतंकवाद के खिलाफ कारेबाही ने सिखाया इस्लामिक कटरपंतियों को सबग कि अगर यहां भी नहीं रोका अपने आतंकवाद को तो अंजाम होगा बुरा गाजा जैसा होगा हाल जी हां नमश्कार ठिंग टैंग पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों जिस तरह से इस्राइल के द्वारा आतंकवाद की खिलाफ लड़ाई लड़ी गई है जिस तरह से गाजा पर अटैक किया गया है और हमास के आतंकवादियों को साफ किया जा रहा है उनका सफाया किया जा रहा है और उसके बाद हेजबुल्ला पर भी कारवाही की तयारी चल ऱई है जिसमें ये कहना होगा कि इसराइल ने एक तरह से कसम खाली है कि आतंक वाद का सफाया करके रहे गा जिससे कतर पनतियों के को सबग मिल गया है जिसकी वज़ा से 57 इस्लामिक देश बौकला रहे हैं जिसकी वज़ा से 57 इसलामिक देश आनन फानन में OIC की बैठक भी बुला रहे हैं ये एक ऐसी और्गनाइजेशन है जो 57 इसलामिक देशों ने अपने धर्म के आधार पर बनाई गई है जिसमें ये लोग जब भी इस तरह की कोई चीज होती है उसके ब रहे हैं और इस्राइल को सीधे तोल पर चितावरी दे रहे हैं लेकिन इस्राइल भी इनकी गीदर धंकियों से नहीं डरा आँकों में आख डाल कर इस ऐले कहा कि अगर आतंकवाद का समर्थन किया तो आप लोगोंसे खिंजाम बुरा होगा जिसमें इस ये तुर्की के लि जी हाँ दोस्तों वैसे तो कहने के लिए ये 57 इसलामिक देश लगातार मुसलमानों के समर्थन में आ रहे हैं हमास के समर्थन में आ रहे हैं लेकिन जब गाजा की पबलिक की बात आई गाजा के आम नागरिक की बात आई तो क्यों इजप्ट ने अपने बॉर्डर के दर्वा पर लेकिन जब यहां के लोगों को तुम्हारी असलियत में जरूरत है जब यहां पर इसराइल ने साफ तोर पर कह दिया कि 24 घंटे के अंदर यहां के आम नागरे के हां से उत्री गाजा को छोड़ कर चले जाए जिसके बाद यहां पर कारवाही की जाएगी लेकिन अफसोस यहां के लोगों को किसी ने शरण नहीं दी यहां के लोग उत्री गाजा से दक्षनी गाजा में शिफ्ट हो गए दोस्तों यहां पर अब बात आती है कि जब यहां पर लड़ाई की आतंकवाद की बात होती है तो यह लोग एक साथ हो जाते हैं और इसी को लेकर इरान ने यहां पर इसराईल को धंकी भी दे डाली लेकिन अब इन सभी देशों की गीदर धंकियों से इसराईल दरान है और इसराईल हमेशा ही लगातार हमास के खिलाफ लड़ रहा है आतंकवाद के खिलाफ लड़ रहा है दोस्तों वहीं दूसरी तरफ लगातार यह कट्टर पंत यह 57 इसलामिक दिश विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश कर रहे हैं दरसल यह लोगों की स्ट्रेटिजी है कि भाई पहले तो तुम हमला कर दो उसके बाद जब वहां से भी हमला हो यानि कि जब आभी कारवाही हो तो तुम विक्टिम कार्ड खेल जब अपनी मीडिया को एक् किया अगर वो तुम्हारा दुबारा नुकसान करे तो तुम पूरी देश दुनिया में यह गोहार लगाने लग जाओ कि इस लड़ाई को रुकवाया जाए और यह लड़ाई रुक जाए तो उसके बाद कुछ दिन शान्त बैठो उसके बाद दुबारा से उसी तरह से पारे आरूपों को रद्ध कर दिया और अपने एकस पर बकाइदा एक वीडियो क्लिप शेयर की कि यह जो हमला है अपने गाजा में जिस तरह अस्पताल पर मिसाइल गिराई गई है वह हमास के दौरा गिराई गई है क्यूंकि यह मिसाइल गाजा से ही लाँच हुई और ग तो हो जाने दो यहां हम वित्यमकाड खेलेंगे और इस हमले को रुगवा देंगे और हमारे आतंकवाद का कोई भी सफाया नहीं कर पाएगा कि हाँ पर आमना घनिक मर रे हैं अब ये कारवाही रोग दो यही तो इनलोगों की planning है लेकिन यहां पर इस्राइले साफ तौर पर मना कर दिया है साफ तौर ये कहा है कि ये हमला उनोंने किसी भी अस्पताल पर हमला नहीं किया है जिस तरह से कारवाही हो रही है उसके बाद अब यहां पर यह 57 इसलामिक देश बौकला रहे हैं और प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी से भी गोहार लगा रहे हैं क्योंकि लगाता जिस तरह से इसराइल के समर्थन में जापान भी आया है जो बाइडन ने भी बात की भारत भ को रुकवाईए नहीं तो बहुत बड़ी जन्हानी हो जाएगी यहां पर सवाल यही आता है कि जब इन लोगों के उपर बात आती है तो यह लोग इसी तरह का विक्तिम कार्ड खेल जाते हैं दर असल पाकिस्तान पर जब आतंकवादी हमले होते हैं तो यहां पर भी यही कर रहा है क्योंकि इस्राइल एक छोटा सा देश जिसके आबादी लगभग एक करोड है वही दूसरी तरब सत्तावर इस्लामिक देशों की आबादी लगभग 200 करोड है तो लगा यह 200 करोड और कहां एक करोड लेकिन फिर भी इस्राइल मजबूती से खड़ा है वो क्यों क्योंकि इजरायल में जो भी यहूदी हैं सोचते है उन्हें यहे पता है कि यहोदियों का देश है यहाँ पर हम किसी और को घुछने नहीं देगे यहाँ पर किसी और की नहीं चलने देगे उसी का परिणाम है कि आज दुनिया भर की यहूदी इस्राइल के समर्थन में खड़े हैं और सिर्फ कहने में ही समर्थन में नहीं खड़े बलकि बढ़ चड़कर लड़ाई में भी इस्ता ले रहे हैं जाकर इसी का परिणाम है क्या साड़े तीन लाख लगबग साड़े तीन लाख सेनिक इस्राइल के बॉर्डर पर खड़े हैं वहीं दूसरी तरह ये जो दूसरे देश है जिस तरह से सेकुलरिजम गए ये लोग क्या करते हैं ये इस्लामिक कटनपंती वाले लोग विक्टिम कार्ड खेलते खेलते एक और चीज खेलते हैं सेकुलरिजम जिस तरह भारत में सेकुलरिजम है भारत का बठबारा हुआ धर्म के आधार पर हुआ लेकिन फिर भी भारत को बनाया गया कि ये सेकुलर देश है यहां पर सभी के लिए जगा है क्योंकि उस समय पर जो हमारे देश के जो हमारे नेता थे जो हमारी देश की सरकार थी वो कुछ इसी तरह की थी क्योंकि उन्होंने हमेशा ही तुस्टी करन की राशनीती की और जिसके तहत भारत को गर्ट तक पहुँचा दिया था लग भग और सेकुलरिजम के नाम पर भारत को हमेशा ही तोड़ते रहे जिस तरह से बांगला देश घुसपैठी भारत में घुसता रहे जिस तरह से म्यामार की भी कहें वहां से भी घुसपैठी आते रहे वही दूसरी तरफ पाकिस्तान से भी लगातार हमारे भारत में जिस तरह से घुसपैठी नामा है लेकिन चा हुए यह को है तरह कि एक होटे भारत में वर नहरeger में बार्व में अन्य देशों में बारिक्रां भी ऑरक संख्यक का टैग दो लिया हुए लेकिन फिर भी बहु संख्यक के खिलाफ खड़े हो जाते हैं क्यों हो जाते हैं क्योंकि लोकतंत्र ये लोग यही अवाया देते हैं कि देश में लोकतंत्र है और हम तो लोकतंत्र के हिसाब से चलेंगे लोकतंत्र में हमें सभी अधिकार दि हैं जिसके दम पर यह इन्दूम apad system के संस्कृति रही है आज उन्हें लोग लगाता क्या कोशिश है उनको बाटने की कोशिश कर रहे हैं जिसके चलते अब यहां पर कुछ इस लोग ऐसे भी खुद अपने ही देश में यानि कि भारत में भी कुछ ऐसे लोग हैं ऐसे पत्रकार हैं जिनको लगता है कि हमास के हिजबुला के पैसे सही चल रहे हैं रवीश कुमार जैसे लोग यह लगातार ऐसा लगता है कि आतंकवाद का समर्थन करना वहीं दूसरी जो ऐसे लोग हैं कटर बनती हैं इनका समर्थन करना ही इनका काम बन गया है इनसे जैसे यहां पर इनकी जो रोजी रोठी है इनकी लोगों से चल रही हो और इनकी खिलाफ यह कुछ बोल नहीं सकते इसी तरह की यह मालसिकता रखते हैं और अपने ही देश में जिस ठाली मे खा रहे हैं उसी में एक तरह से कहा जाए तो छेद कर रहे हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहे हैं तिंग टाइम